दोस्तों जब हम किसी सांप या तेंदूए जैसी जानबर को पेर या चटानों पर चटते देखते हैं तो उतना आस्चरिया नहीं होता है क्योंकि इस जानबरों को पेर या चटानों पर चटना आम बात है लेकिन जब हम किसी बकरी को ऐसी खतरनाक चटानों पर चटता देख तो दरसल इनके पेरों में जो खुर होते हैं, वो दो भागों में बटे होते हैं, किसी भी सरफेस पर होते हैं, तो उसी के हिसाब से इनके खुर और जेस्ट हो जाते हैं, लेकिन ऐसी तो क्या जरूरत आन परी कि इन्हें इतना जोखिम बड़ा काम परता है? साइन्टिस्टों के मुताब ही कि इनके खाने में नमक की पूर्ती नहीं हो पाती है इसलिए ये डेम पर मुझूद मिनेरल संट को चाटने के लिए चट जाती है